अपुनी मन्डी मा छेला एक अठ्वाडिया थी पुवासन प्रातन हदी दरोज एक शिवक आविने प्रभुणा होचन सिख्वाडिया आने एक अठ्वाडियो बू आशिर्वादनों कारण रहियो अने आजे अंधिम दिवसे विशेश्कर ने जे सिवकाई छे तेमनों आत्मिक अगवाई करे छे आने तेमना च्छत्र छायाने नीचे है ॆण ॆ ॆ ॆ ॆ कि अज रात रे आपनी मध्यमा शे तेवो आपना दरेकन आत्मिक माताने विता अब डरेक ममां nossa गविंघ आत्मक फिंघ कोने में वात्यक्य मीचिए है जोरगार थाडियो थी आपने किमी शुधाद करीशन जोरगार थाडियों हाललुया कि अज्ट लाक्स समय थी जमञाख थे अज्ट कान थे अज्ड लम्हा थे लास्ट टाइम गयोथ्यारे जेमनकर्मा मेरे याग आने पूरा भारतमा प्रभुनी स्रेवाने माटे बोज राखना रिक प्रत्थना युद्धा परिवार प्रभुन दास टीटी एंकल आने आंटे अपनी मध्यमा छे प्रभु के दास दासी अपने जगपर खड़े हो जाएंगे चोर्गार तालियोगे साथ केरल से हमारे बीच में शुद्रवार भी आए थे और उनका आना हमारे लिए प्यूcji आज फिर से होए केलीशिया में और हमारे गाव में आने के लिए थालाइवात करते हैं हालेलूया आपका श्वागत करते हैं हाललुया तो आज समय चे आपने समय पर बदो पूरू करवाना चे सड़ आठ वागे आपने शण नोव आगे आसिस वचन यह बोला जेशे और आपने त्यार पची साथे भूजन लेशो आने पची छुटा पड़ीशो आनन करीशो आने प्रबूनों महिमा प्रगट करीशो अललुया आपने प्रबूनों वचन सिख्वाना हाललुया अदुनि मानोशोना जीवनोने रुपान तरित करें छे अललुया अने ते जीवित वचन ज्यारे आपने शामढ़िये छे त्यारे स्विकार करवाने माटे बूद ध्यानती समझवानों वह हमेशा एक वात मनड़ी मा बोलो छो जे व्यक्ते बीज वावनार नो द्रस्टांत नती समझत तेने भी जो कसोज नी समझाए ते मेनती कि दू ईसु एकायो जहे एले वचन ज्यारे बोलवाम आवेश है एस समय तमारे नमारे आशिष प्राप्त करवानों जिया सोधी तमने वचन नी समझाए तिया सोधी तमारों छुटकारों संभव न थी तमे आज़ा थामनों संभ के देवनों आत्मा मारी सते वार्तालाप करें हालेलुया अने तमने को जो तम्या वचन समझाए ना राज हो तो तम्ये जेवा छो एवा ने रेश हो एश्वर तमने असर कारे करिते आगर वधाव से आने आशिषित कर चे हालेलुया तो आविए आपने वचन नी सिवा मज अब आपना मस्तो कोने नमा वियाने प्राथना करिये आने होविनन्दी कर शुप्रवन दास पास्टे जश्वन दागला आवशे जड़तियाने आज ना वचनी सिवाने माटे आपने प्राथनामा सहाईता करशे अब यहां आपने आपने ना पन करिगा प्रात्य कि यह सुर्वा समध्यों अमिकैश प्रवंपोईतर हनाम ने महीमा पियो से षत्तुति करियो से आज नो अधकुद्ली वसतो तमया अमला क्यों संगत आज राध्रिय तमया अमारा अपी तेने मैं घण्यवादि खान शाय श्टिया राध्ना कर मटे आप आपी तेने मैं पणापल पर्भु पववन। कर दोखी रोगी लाचार से त्योपर अनुग्रह करो और तमें तमने पूरुना साजा पुनाप जब प्राथने करिये चे तरुपने आपके लिए प्रभु नेख लुटे पवित्र वच्चन मोख्ली ने दर्यक ने तमने स्ताजया पुन अब जो ऊचिर आधब जो आज रात्री तमरा दास ने प्रभू तमरा आत्माना बमना अभिश्यक्ष रहतमे उप्योग कर प्रभू हाला लो ही या तेमना मुख मा रही ने प्रभू तमने पोत मिदरीक नी ज आवी ये जोर्दार्ताड़ियों थे प्रहुनदास पस्ट राजीवेत्र मस्ट आपने स्वालत करिये तो प्रहुन वोचन आपने मद्यूमा लाव से प्रहुना लाभा सबको हापी इस्टर जी उठा हुआ इस्व मसी के पवितर नाम में सबको प्रेमी सलाव प्रेमिय अनिक्रगारी प्रमेश्वर आपका प्रिय पुत्रमारा उठार करता प्रमी इस्व मसी के नाम में आज रात्री की समय गंजापुर्टी मट कलीशिया, मारे मंद्री विस्ताव की सारे भाई, बेहन, बच्चे, इस पुन्रत्थान की शान की समय, प्रभु ईश्य मसी का जी उटने की कुशिया, पुरा वेल्ड में लोग मनाते समय, हमरे जीवन में जिन्दा प्रभु ईश्य क कर दर्शन मिलने के लिए सब भागे मिला, इसके लिए हम आपको धन्यवाद करते ही, जो पछले एक अप्ता में प्रभु कलीशिया, आपके संमुख उप्वासर प्रात्मा में एक आत्मी का अनित्र हम है के पाप्त प्राप्त करने के लिए, आत्मी के लिए, जीवित प्य े वज्ञन की भंडार में से हमें खोल कर दे प्रभुजी तकि उस वज्णों को हम समझ कर उस महिमावं दीश्यमसी की तेजों में महिमा अमारे विक्टिकट जीविद के द्वारा ए दुनिया में इस युग में इसफिडी में प्रगड़ोने करने के लिए अलेलुया भुलो प्रभु इस्यमसी की आमीन मैं बहुत खुश है आज रात्री आपके बीच में संगती करने के लिए प्रभु ने जो सुंदर वसर दिया अज की सेवगाई के लिए मुझे आमंदरन दिया मैं दिल से प्रचोटा भाई को और पूरी कलीशिया को पूरी संग को मैं धनिवाद देता हूं आज भी सुबस से अंगल सेवा में थे सुरत में भी काफी संग्या में लोग जगना हो इतना भीड के साथ आरातना करने के लिए प्रभु ने अनगर दिया शाम गवाफ के बीच में अज शक्कत ओडर है गुजराती नहीं बोलना है इसके मैं हिंदी में प्रचार करूँ आलेलोया अज शक्रण जी उठावा इसमसी की कुषियां इस्यु कबर में नई इस्यु मसी जिन्दा है ओ इस्यु का दर्शन मेरे और आपके जिवन में मिला है एस्यु कुछ लोग आज में से सुस्ते है इस्यु दोवाजार साल के पर इस्यु उटा तो हमारा क्या लेना देना है है हमारा क्या लेना देना है मैं खुशिश करूँगा हमारा क्या लेना देना है आज वजन की आदार पर वैबल की भेदों को मैं आपके सामने खोल कर पूरा मैं वैबल को वजन को जोड जोड कर इसंदेश को आपके पास लाने के लिए प्रयेक्ट ने करता हूँ अब सो सल दुख की बाती ही है इश्म सी समसार में मानव रूब लेकर एक भालक बनकर दुनिया में आया दुनिया की ग्यानवान, गुद्धिमान, समझदार, पड़े लिखे, विद्वान लोग, महापुरिश लोग अभी तक इश्यू को नहीं पहुचाना मैं प्रभु का धनिवात करता हूँ, मैं आप साधारन मनुशे इश्यू को पहुचान लिया है अलेलुया, अभी अमारी प्रात्ना यही है भारत की 145 करोड में से कोई भी इश्यू को ना पहुचाने इसा ना रहे है कि इश्यू ने कहा सारे जगत में जाकर प्रीजी उटने कर संदेश लोगों को देदो और लोगों को क्या बनाना है यह उसकी पगाम है उसकी आदेश है एशु मेरे इशु मेरे जीवनने ना होता था आज रातर बें गर्णापुर में ना होता था अगर ईश्य मेरे औराब के जीवन में ना होता था हमेंसे 90% लोग शाए दुनिया में भी जीविद नहीं रहता था क्योंकि मुर्तियों की अधिगारी सेतान मौत की और में गिसेड कर अदम पाताल की और कीश कर गिसेड कर ले जा रहा था वह रास्ता में जीवन देने वाले ईश्य के साथ मेरे औराब का मुलाकात हो गया है जीवन बदल गया है इसलिए गिर्गार ने कहा जब से प्यार ईश्य आया मेरे जीवन सदियों से आजरात रही लोगों का जीवन बदलने वाले इश्य उदर आया है वो येशु जीवीत है मेरी कोशिश है सदियों से लोग येशु को पहिचानने नहीं पाता है कि येशु बड़ा सामर्ती पराकरबी बनकर नहीं है वो पराकरबी परंबर्वान के पुत्र है सर्वशक्ति मान है जो कुछ सिर जा गया सब कुछ उसी के लिए उसी के द्वारा उसी नहीं सिर जा वेकर उस समसार में आया एक दास बनकर सेवक बनकर आया है अगर एक महल हतिकार के साथ दिव्य सामर्त के साथ आता था शायद लोग उसको पहिचानता था वेकर इस वह से नहीं आया क्योंकि परमेशर की वचन में बाइबल की आदी पुस्तक गुत्पती की पुस्तक में परमेशर नहीं गलत पाप किया हुआ आदम आँवआ को एक प्रदिप्ना दिया में तुमारे लिए एक इस तरीका संदान को एक बालक को बेज दिया जाएगा विश्य कोन बन के आया है वालक बन कराया है विश्य को बनाने वाला सूर्य चांद तारा का सरजनहार वो समसार में आया मुझे पापी को आप पापी को हम पापी को पाप से तार कर पापों की छमा दे कर परमेशर का तुल्य बनाने के लिए संदेश समाप्ती में उसका भेद में आपके सामने लाना चाहता है वो मसीह दुनिया में आया दुनिया के लोगों ने उसको नहीं पहुचे ना मतिकिसु समझार उसका चपीस बद्या है दुनिया में यह फूदी समाज में सबसे नामांगित जो विकती है राजाओं से महाया जग बोलता है महाया जग का पोट्रक अलग है सबकुच अलग सबसे बड़ा अथिकार उसके पास है राजाओं को अभिशे करने का अदिगारी महाया जग के पास है वह महाया जग वी वो मंदर के अधिगारी है मसी एशु मंदर में आया मसी को पहिचाना नहीं है लेकर मंदर में कुछ साधारन लोग दा वो लोग एशु को पहिचान लिया है आज की युग में ये सवबागे आज की युग की बड़े-बड़े धर्मपुरिशों बड़े-बड़े महलपुरिशों बड़े-बड़े धर्म की गुर्यों बड़े-बड़े ज्यानी विद्वान पंडित लोग समसार में है वो लोगोंने मसीह को नहीं पहिचाना मैं और आप साधार अन्य से साधार हम मसी को पहिचान लिया है हलेलुया यदि एक वेक्टि मसी को पहिचान लिया जाएगा और उसकी देंदवत और आरादना करने लगेगा हलेलुया क्योंकि मात्र आरादना के योग एक नाम दुनिया में दिया गया है वो मेरा मसीहा मुझी के नाम है सब्सक्राइब को नाम आरागन के योग यह हैं मैं सब्सक्राइब के सामने रखते हुए इस बचन की और आगे बढ़ना चाहता हूं इस मशीब अपनी आईदिक सेवगाई के लिए इश्रों का इश्र देवाद देव सारे मानों चाहती की पापों को हरा ले जाने वाला वो मैमना बन कर एक बालग बन कर समसार में आया समसार का लोगों ने उसको नहीं पहुचाना आज भी वो यह इसु जीवित है वो यह इसु गंगापुर में भी है लेकिन अभी भी अपसूस की बात है अतना सा बचन सुनने के बाद भी कई लोग इसु को आज तक रही है अजरात्री इस्टर की संदेशा के लिए ही है वह इसु को अप्तों कम से कर पहिचानों आपका मुक्तिदादा बन जाएगा आपकी पापों की अप्रादों की माभी हो जाएगा आपको अनंद जीवन मिल जाएगा आपको शुर्ग नाज्य मिलेगा अब सुर्ग का कि अच्छा ना है मतिक इस सब्जार उसका 26 माद दिया है कि अच्छा तावन बजन से 57 बजन से पढ़ेगी उसका 64 तक बजन पढ़ेगी हिंदी बढ़ों को जाती बढ़ों कोई भी पढ़ा चलेगा माइक में पड़ सेगे तो अच्छा रहेगा अच्छा रहेगा अने पीतर दुर रही ने तेनी पाच्छड पाच्छड प्रमुख याजक नी कचेरी शुदी आवियो ने माहे जईने परिणाम जोवाने भांदारों नी पासे बेठो आने इशुने मारी नाखवाने मुख्य याजकोए तथा आखी न्याई सभाए तेनी विरूद जुठी शाहेदी सोधी आने जोके घणा जुठा सक्षी आविया तो पण ते न जड़ी पण पाचड थी बे आविने बुन्याके एने एम कहयू हुँ देवन मंदिर पाड़ी नाखवाने तथा ते ने त्राण दहाडा में पाचव बांधवाने समर्थ छू त्यारे प्रमुख याजकी हुभात है न तिने कहिऊ। सब्सक्राइब नहीं कि राजाओं से बढ़कर महायाचक महायाचक की कचेरी में सारे शहिद सक्षियों को खड़ा करकर इश्यू को मार डालने के लिए एक ही लक्षणा यह इस्यू रहेगा आइस्यू रहेडा जूती काम नहीं चलेगा इस्यू पाप का विरोध में बोलने वाला है इस्यू पापों को ख्यमा करें वाला है आज पापि को मुक्ति देने वाला है वो इस्यू नहीं चाहिए आज भी यह यह बाकि किसी के बारे में प्रचार करो कोई किसी को पेट में नहीं दुखेगा एश्यू के बारे में प्रचार करें तो आज भी क्या हो जाता है दुखाओ शुरू होता है या आज की बात नहीं है सदियों से बाते चल रहा है उच्षो को, मार दालने के लेक्षणी अंद्र बैना कर, महायाजगों के कचेजी में, सारे ग्रामैं को कुमारी गर्ववदी होकर एक बालक जन्मा है इसरायर के इदिकास में आज तक और कोई जन्मा नहीं है मेरा इश्य मसी का जन्म हुआ है थोड़ा इसका पृष्ट भूवी में आपके पास लेकर आना चाहता हूं उत्पती 3 का पंदरा में जो लिका है स्त्री का संदान आने वाला है इसको समझने के लिए एश्या नभी के पुस्तक में यह थोड़ा इसका इदिकास में से लेकर आपको इस भजन की वेदों को समझ आपके सामने आट यह साथ दिया आए इसका नभी के पुस्तक उसका साथ दिया इसकारण प्रभु आपी तुमको एक चीना देगा यह देगा प्रभु आपी तुम्हें चिन्न देगा मनुश्या चिन डूढ़ रहा है च्बाकार दूढ़ रहा है प्रभु आपी तुम्हें चिन्न देगा एक कुमारी गरभवदी होगी और पुत्र जनेगी और उसका नाम इमान्युएल रखना और जब तत वह भूरे को त्याग ना होर बुरा को त भाला को ग्राइन करना ना सिकें तब तन वह मक्कन और मदूत से जीवित रहेगा दिर्गदर्शी भुष्यवक्ता ये शिया के दौर जो यहतन वाटिका में आदम वहा को प्रदिया हुआ फुर्शिवाडी की पुर्ति गरंगा स्पष्टि गरंगे रूमें ये सिया के दौ तो came to come to satu doos याद दिला गए एक कुमारी घर्ववदी होने जा जा रहा कि दुमिया में जितने मान वात्जिंदा हुआ होने वाला है हो गया सभी एक पुरिश का संदान की चितने भी लो अपने फिता करे तो अपनी पती के नाम से जाना जाता एके वीश्यकी दिक आस करने के लिए आज भी वित्र लोग पूछता है ये शू को कैसे मार सकता है ये शू रूआ ला है वो परमेश्चर है को मर नहीं सकता है सच्छे परमेशन नहीं मर सकता है लेकि परमेशन को गलती नहीं होता है परमेशन मनिश्य को मरने के लिए नहीं सिर्जा आमें परमेशन मनिश्य को मरने के लिए नहीं सिर्जा सदा जीवित रहने के लिए उस मनिष्ये को परमेशन ने एक परीच्छा दे, परण दी या, बढ़ा यह वृच्छे का भल नहीं खाना, खाएगा तो मरेगा, अगर आदम अवह वृच्छे का भला बुरे के पहिचानका वृच्छे का भल ना काता हो, आज भी बुणा पे गडर आदम अवह जीवित रह प्रवंदूर्थान के शरीर जब मुझे और आपको मिलेगा हम भी कैसे बनने जा रहा है दूतों के समान बिरने जा रहा है हाले जी जी उटना क्या है हम इस्च पर विश्वास करने श्यंगों क्या मिलने वाला है यह मैं आपके पास लाने के लिए कोशिश कर रहा है सदा जीवित रहने के लिए परमेश्टर ने मनिश्य को अपने सुरोब और सादर से में सिर जा गया था तेकर उस मनिश्य के सामने एक तीसरा विट्टी आया उसका नाम है कालिया भूध वो आकर क्या वोला फक्क जूत और जूत का बाप उसके नाम ही क्या है जूत और जूत का बाप आकर कहा निश्चे नहीं मरेगा परमेश्टर ने क्या वोला यह भल नहीं खाना खायेगा तो मर जाएगा वो कालिया भूधा कर वोला मेरी कसम निश्चे नहीं मरेगा तो वीश्टर के समान बन जाएगा क्या प्रलोबन डाला सबसे बड़ा पाब हुई है प्रलोबन गी आत्मा हम पगला मनुष्य में पगला माता पिता में प्रलोबन गी आत्मा डाला इसका परिणाम क्या हो गय उसने परमेश्व की बात नहीं माना सेतान की बात माना सदा जीवित रहने वाला मनुशे मृत्यू की आदीन में आया है कि प्यारे भाई बहन में परमेश्व की वजन की आधार प्र और एक वजन उसके साथ इसाथ है वह यह सीया नौद्याय में शे वजन इसलिए कि लोग सिलो के धीरे धीरे नव अध्याय का छे वजन क्योंकि हमाले लिए पढ़ी यह नव का छे वजन के आपने सारु छोकर उतरियो छे शोकर एक बालक आने वाला है बालक आने वाला है आपने पुत्र आप्वा में आवियो तेनी खांद पर राज्या दिकागे शे खंदे पर क्या है सर्व दुनिया का रियाज्य अतिगार उसके खंदे पर है अल्यलूया लेकिन और इतने अतिगाही है लेकिन कौन बन गयाया पुत्र बन गयाया, बालक बन गराया है, है जिनात्री मुझे सुनने वाला, नजदी कर दूर से सुनने वाला, तमाम प्रिये लोगों, मैं हाल चोड़ कर आपको बिंदी करके कह रहा है, यदि वो बालक को पहिचान लिया, अब दुनिया का सबसे धन्य बेक्ति बन जाएगा आपके जी बन गये, अंगीनी देवराद, जो तुनिया की कोई भी मा भी ना दे सकता है, वो बालक आपकी सर्व पापों से आपको शुद करने वाला, आपको छोका बनाने वाला, आपको निर्दोशी बनाने वाला, आपको पवीत्र बनाने वाला है, उतने नहीं, वो बाल खिलो नहीं आज में पूरा मुलने पाएगा कि निकोशिश कर ला है एक पुत्र दिया अपस बढ़ी है पिश बढ़ी है अपने सारू छोक्रा उतर्यों छे अपने पुत्र अप्वा मावियो छे तेनी खांद पर राज्यादिगार रहे खांद पर छे अने तेने अधुद मं बालक है लिकिर उसका नाम दिया गया है शांदी का सरदार शनादनभाव युगों का पिता वो पुत्तर बन कर आया वो बालक बन कर आया दुछ्से सब्दों में वो मनुश्य बन कर आया इस्वार को मार नहीं सकता है अब बड़ी बेद की बात में अब समझाने की कोशिश कर रहा है लेकिन वो परंभिता अपना पुत्र मसीहा को पुत्र के रूम में समसार में बेजा पहला कुर दिपंदर माध्या है क्यों ये बात पर में सुन्ने किया है बाइबल की खुबी यही है जैसे कहानी के पुस्तक समान अध्याई एक दो तीन चाहता इसा नहीं लिखा है बाइबल के खुबी बाइबल में इदर उदर कुछ बातों ने मुसा ने लिखा है कुछ बातों ने दाहूद ने लिखा है कुछ बातों ने लिखा है कुछ बातों ने अमकों दिया है यही काम आम आपके सामने कर रहा है प्रविश्ट पहला कुर्मी पंद्रमाथ दिया है अगर उसका 21 हो जाए क्योंकि जब मनुस्य के द्वारा मुर्त्यों आये प्रविश्ट कहां से आया कि परमेश्ट मार दालता है मुर्त्यों कहां से आया मनिश्ट के द्वारा पगला मनिश्ट के नाम क्या है आदम परमेश्ट को सदा जीवित रहने के लिए आज भी जिंदा रहना चाहिए था बुड़ा पे नहीं होता था वार्दी के नहीं होता था नित्य जुवानी में दूदों के समान सदा जीने के लिए सिर जाए गया था यह कंडिशन दिया यह भीच वाल अब रिच्छे का फल नहीं खाना खाएगा तो मर जाएगा लेकि शेताना कर क्या बोला निच्छे नहीं मरेगा उसने समान बर हुद जा मरे भीर विट ना को बहुत अच्छे वाएगा पर मेश्चिकी बात माना किस की बात माना है यह इंण झाल के वाथ उभू झालत अब गाट बांद रहा है दुष्ट शेतान तुम्हेरा परदादा को तुने भाका दिया मुझे भाका ने ना पाएगा मैंने मुसिहा को पहिशान लिया है हमारे ताकत नहीं है हम उसको ख्रानग कैसे मुर्द्वध मैरा प्रभु हुझ खाए उसने कहा भूच coping घरा काहा है मनुष्य के द्वारा क्या आ गया मुरुत्यु आ गया और दूसरा बैचन पंत्रा 21 वाजी इस्वा बैचन तो मनुष्य के द्वारा मरे वो का पुनुरुत्थान भी आया हालेलुया केम के मानस द्वारा मरन थे माते मानस द्वारा मुएला नुपिनुरु थान पड़ थे इश्वार मारन नहीं सकता है इसलिए आज बी विस्वाको समझ भी नहींών आता है यश्य मशी यश्वार तो क्यों मरा लोग पूछते कि नहीं तो यूद वह पूछते कि नहीं स्कूल में कोलज़ों में तुमारे इसर इतने बड़ा सामुपती है मेरे पाप के लिए इश्यु मरंग पाया आप पोचेंगे इश्यु मरंग पाया तो वह प्रश्ट लोड इस ने पाया मनिश्य के द्वारा अभी क्या होना है एक बाइसों बचन आदम में और जैसे आदम में सब मरते हैं पहलां ना में संधानय कोई वी साथी में कोई देश में कोई भी परिंद में दैसं में अब जणम लेक्वे समें और अध। आदा का नाम है आदम आदम के परिवार में जितने में खन भूरा जो मरन आया है वो मरन आज दर्टी में क्या कर रहा है राज्य कर रहा है क्योंकि मरन का अधिकारी शेतान है मैं वाजन दिका लोगा इसलिए परमेशर सयम मनिशरू दारन करकर एक वालक बनकर हालिलुया कौन बना? इश्र नहीं बना इश्रों का इश्र कों बन गया बालक बनकर आया वो बालक समसार में आया महा याजकों ने पहुचाना नहीं है पौरुनियों नहीं पहुचाना बड़े-बड़े धर्मगुरुओं नहीं पहुचाना महा राजाओं नहीं पहुचाना लेकिन जिसको प्रदिक्ना मिला था उस ने पहिचान लिया है अलेल्विया वह वह अमय रिए और में ने पहिचान लिया है हमारे लिए बालक नहीं है हो हमारा बिता बन गया है वह हमारा फर्मेश्र बन गया है वह हमारा सरवस्थ बन गया है जैसे आधममें सब मरते हैं वैसे ही मसी में सब जिले जाएंगे हलेलुया आदम हमको क्या दिया है मुर्त्यू दिया है मसी अमको क्या दिया है हलैलुया जीवन नहीं है पुरुरुफानका जीवन विश्वकी दियास में एकी वेक्ति ना कहा पुरुफान तरह जीवन हुं जो मुझा पर विश्व आप करेगा मरेगा तो भी जीएगा इसलिए हम लोग मसीह का प्रचार करता है इसलिए हम लोग जी उठावा मसीह का प्रचार करता है हजरात्री खबर में जो इश्यू है उनका प्रचार करने के लिए हम लोग नहीं आया है जी उठावा मसीह हलेलुईया अपसोस की बात ही है आज भी लोग जिन्दा मसिहा को मुर्दों के बीच में डून रहा है यह मैं नहीं बोला, मेरा ईश्य खुद बोला बोला गे नहीं, तुम जीवतों को मुर्दों में क्यों डून रहा है विश्वकीत का आश्य में, बहुत महाबरुशों आया बड़ा बड़ा क्रमें लोग आया, बहुत बड़ा सादू संदों आया बहुत एच्छे से लोग आया, तरही सब बरमित गया सब का खबर बंद है, लेकर दुनिया की मद्धिभाग में ये खबर बंद है वो खबर के अंदर जाने के लिए मुझे सब भागी मिला वो खबर के दिर्वाजा पर लिखा है, वो इदर नहीं है, वो जी उठा है अलेलुईया, विश्यो में किसी का खबर को पेरा नहीं रखा है मेरे एश्यो का खबर पर पेरा रखा विश्यो में किसी का खबर पर महर नहीं लगाया है मेरे एआश्यो का खबर पर महर लगाया है तश शान लगा कर, महर लगाकर संहिनिकों को रिकवाणी के ले दिया है तो भी कुछ बहने एईश्यो की खबर के अंदर की देव पर चड़ाने के लिए एक्तर तयार कर रहा है हो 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 हाललुया उसको कहते प्रेम खारन उसको बादू नहीं दा येश्यू जी उठाएगा देखे उसके एक इचा दा ये इश्यू के लिए आमको कुछ करना है करना है प्यार परमेश्य के लोगो तो मैं बहुत लंबा है बहुत गहरा है मैं कोशिश कर रहा है ये संदेश आप तक पहुंच आने के लिए प्रेक न कर रहा है ये संदेश आप समझ गया आपका जिंदगी बदल जाएगा आपका सोच बदल जाएगा आपका परिवार बदल जाएगा आपका भूशे बदल जाएगा आपके द्वारा लाकों लोग बदल जाएगा हलेलुईया इसे वो मनुष्य बन कराया क्यों? मनुष्य के द्वारा मुर्त्यू आया मुर्त्यू को हराने के लिए उनको कौन बनना पड़ा? इसरों का इसरों को मनुष्य बनना पड़ा इस मसी का मरन पर जो विश्वास किया इस मसी पर इस मसी ने का मैं पुर्थान और जीवन है जो मुझे पर विश्वास करेगा मरेगा तो भी जीएगा दुनिया में मुर्तियों की उपर की मुर्तियों की पार की जीवन के बारे में समझ पाया हुआ कोई लोग है तो मेरा आप है बड़े बड़े पंडितों को पूछो तो बोलेगे हमको पता नहीं है क्या वने वाला है कोई बोलेगा कोई जीवी बनेगा जानवर बनेगा पश्यू बनेगा ओ बनेगा dare लगा कि मुझे मालू में मैं क्या बनने वाला है जैसल मेला मसीह है उससी के समान में मेय्स और नहें उसके 맞़ने जा रहा हो चुइंड को हुआ है कि तीरे से नहीं गतव सेंगेट किस दूसराे दिया ऐसे Ctrl Maw h को कि टोर्डोतिडल्स और शूक्रा शोंतालो विन उनला लुटल फेलाु चोखर मामस्तों लोहिना वेनावेला चें सब्सक्राइब साय क्लाय चैनम क्लाजुए चैनल फ़िया। कमिते पोटेंें आलोण साय सकाज के चोखरोम करनो बदाएल ऐवा। नगेल काल तुन‌ेे लोहिए। कुल बन गढ़ाया हमें चोकरों चेल ले कुल बन गराया learners कर दोव्हा अभी का ल्योजा अप कर है लेलुइ आज रात दीं अच्छार करें तो अंच्छोग कोfather टोम जिवन ऑनदी कर शे प्रन नहीं जीः उचने वाला सामर्परयने वाला है अंसरा हमें लेंसकों आकाशों की आकाश के पार हमें ले जाने के लिए वो बालक आने वाला है लेकिन उपहले बार आया बालक बनकर आया अब आने वाला है दुदा बनकर आने वाला है अलेलुया बाद में वो आने वाला है राजा बनकर आने वाला है अलेलुया यह सब बोलना ओर टाइम लगता ह चुक्रा मामस्त तता लवीना बने ला हुएचे नहीं बढ़ीदार ते और ज्य थे पोते मरण पामीन है दूद्रों मत्री कोईने नाम कोईने मुख्लेला प्रभुक यह जगोने नाम कर दिया यह व न यह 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 9,59 ओनावाला बादर गिख देल करता दिएंग videosid क्यों आया देह क्यों आया स्टूधूलिक को अपने देह करने के लिए इस संसार में आया हालेलूियस department पर सत्ता धरवनारनो शैतान का नाम ज्या है मृत्तु की अधिकार शैतानाकर क्या बोलते है माई टाको तेकि मेरा येशु क्यों आया है जीवन देने के लिए तुमको किसको मानना है कहीं भी शैतान आते तो क्या बोलते है तो भी बोलते है उख्यून खूर की प्यासा शैतान को रोटी नहीं चाहिए डाल नहीं चाहिए गोकडी नहीं चाहिए बक्री नहीं चाहिए खई नहीं चाहिए क्या चाहिए खूर की प्यासा उसके नाम है मरन की अधिकारी समय के पगले खतम करने वाला मैंनेशे को आत्मातिया के और खेशने वाला ये इंसान इस्वन को मान कर सदा के लिए जीने का सौपा की तुम्हें दे रहा है क्यों मर रहा है इसने प्रभू ने का मुर्त्यू के लिए गिसेड़े ला जा रहा है उन्हें छुड़ाओ ये काम मारा काम है अलेलुईया आजरात्युर्भी गंड़ा पुर्में ये काम हो रहा है आमें... पढ़ीये... पढ़ीये... फिश्व प्र कर ऑंदो! … वालक बन गाँ मृत्व की अधिगादी को अपने मृत्व की द्वारा हराकर उसके पूझ सहे।बे अधिकार पहां है मृत्यों पर उदिकार पाया हुआ हुआ, ही कि यूर शक्ती देश्षू यह थंशार में आया आकार क्या कर दिया सुनिए हैं मड़न न COP थी जियों आखा जीवन परियंत दासत्र। अमें पूदार यहले पत्कृते करता शक्राइट सब्सार को का जात्तर शाणास कर दächlich माले कोंनों मांक योिपarkा लां सेफिंग्वया चाहिए अगरा मरा पेट में रहा है मरन का आवराता है पेट में भी आता है फेट सबसे सलामत जगह आगे माका को उधर भी मरन आता है करना उदर भी मृत्वियों के अदिगारी की सक्ती है अगर को आप दुनिया में पैदा होने के लिए परभीर जीवन दान देगा वो बेत तुमारे पीछे लग जाता है इसने माता हो पिता हो संदानों के लिए पीडियों के लिए क्या करना चाहिए प्रार्तना करना किया बोलते हैं? किसके भीग लेगता है? मरन का भीग मरी गए तो क्या होगा? कुत्अ काटे tकBon, த गज़े तो क्या हो जाएगा? हापडा कटे तो धंद मारो तो माई गए तो कही खो? बचपनी से क्या आगया है? मृत्व का भया आगया है बच्पन से बच्वे से लेकर बूड़ा आता है मनुषे के अंदर एक भय है वो भय का नाम है मृत्यू मरंग भय है उसका नाम किया है उसका एक कोलिफिकेशन दिया है उसकी दार्सोत्तों में पूरी मान हो जाती चाहें दुनिया की सबसे करोटमदी होगा उसके पास भी क्य है अजात्री मरंग कर ने मृने के बाद क्या होगा दुनिया वालों को मालूंने महरं के बाद क्या मिलने वह सब्सक्रांच ओक्रने मेरा मैरा Championship कि टूं नंसया करने के लिए काघने के लिए एक है तो बच्द को मार रहा है हुथ मुर्त्यू को मुर्त्यू से घराया।्टाइं नहीं हराया। शातान तो भू तर मुर्त्यू के अधिगारि एंगे तरह तकत करूं एम दिखाव। इस नंगे निरे पास है। प्रूटमे लिए निया मुर्ट्यू की दास्तत्य में भै में रहने वाला मुझे उंडी अजय को मुष्ट्यू से जुड़ाने करें विए रूट्यू इसनी बनगर संक्षार में आया पढ़िए पढ़िए दोकर जफिस्ट पढ़िए नीचे पढ़िए आखा जीवन परियंद दासत्व मां हता तेवाने मुक्त करें तेवाने मुक्त करें केमके खचीत ते दूतों ने हाथ देतों नथी दूतों ने माटे नहीं आईवा बालकों ने माटे आईवा पंड इबराहिमना संतान ने ते हाथ दे छे तेथी तेने सगली बाबतों मां वोताना भाईयों ना जिवा थाओ जोईतों मनिश्य का जाइसा मैरा जैने मेरा बाइर घृ ररे है 60 मेरा बड़ा भाई हल्य कोई में है चोटा बाई oppaking अदीन ने था मुझे जीवन देधे लिए मुर्ति इस विश्य मेरे लिए मुस्तलिया अदो Counsel Cu आज क्या मना एश्व जी उठा है हालेलुया हालेलुया जी उठा हुआ येश्व का मैं और आप गवा है इसले इश्व देखा मैं पुनुर्थान दादा जीवन है जो येश्व मसी के पास आएगा वो जीवन अमको मेरता है लेकिन महायाजा को नहीं मालूम बढ़ा ये इश्व कौन है राजा हेरोवेश को मालूम नहीं पढ़ा ये इश्व कौन है पिलातोस को मालूम नहीं पढ़ा ये इश्व कौन है लेकि मैं और आप साधारन को आज मालूम बढ़ा ये इश्व कौन है ये परमेश्र का पुत्र है मेरा मुझी मेरा मशिहा है मेरी पाबोर से चुराने वाला है लील। यह हमारी अप्रादों में से चुदा लिया गए हूअ ईसचु के पास आता है भरमारवान अपरादों मेंसेceptि दी आ जाता है हमारे नाम दूल में से मिठाकर सुर्ग की जीवन की पुस्तग में हमारे नाम लिखाया जाता है प्यारा परमिश्य की लोगों ओ ये इशु समसार में आया लोगों ने उसको नहीं परचाना उसको लेकर इशु मसीगी मादा मरियम और जोसफ इरसलेवियम की मंदर में आया बजार में नहीं गया कहां लेकर आया पधिवार इशु को मंदर में मंदर म येश्यू की माता पिता गरीब परिवार का था कबूतर की बच्चों को लेके आया हालेलुया कोई बड़ा बड़ा बड़त को लेके आता था बड़ा बड़ा बच्चरों को लेके आता था बड़ा बड़ा घटाओं को लेके आता था माहाया जो कुछ लाइन में लखड़ा हो जाता था चलो हम लो उसके अरपंदर रेंगे लेकर एक कबूत्र को लेकर आने वाला दिरीव है उसको अरपंदर तो क्या मिलने वाला है उसके सामने कोई नहीं आया एक नो मंदर में दर्सन बाया हुआ एक हन्ना और एक शिमोन था उसको प्रदिक्ना मिला दा मरने के पगले तुम्हेरी आंगों से मस्या को देखने पाएगा मेरा प्रे भाई मेरा बहन आक आंग बंदोने के पगले यह मनिशे बनकर समसार में जनम लिया आपका प्राण निकलने के पगले इशू को पहिचान लिया अब धन्य बन गया हलेलुया शिमोन ने इशू को हाथ में लेकर कहा यह पिता सब जातियों के लिए तुने तयार किया हूँ उथार मेरे आगों से मेने देखा है इशू कोने यहूदियों के उधार करता नहीं है सारे मानव गुल का उधार करता है हलेलुया अब सोस की बात ही है आज भी शेतान मनिश्य की आंगों को अंदे बना कर रखा है ताकि परमेश्य का मसीह को दुनिया नहीं पलचाने के लिए लोगों की आंगों को अंदा बना कर रखा है लेकिन यह सुसमजार जहां प्रकड़ होता है अंदे अंगे खुल जाता है लोगों में परिवर्त ना जाता है प्रमेश्व की सामर्त लोगों में काम करने लग जाता है प्रेविश्वर हालेलुया आखरी में साड़े 30 साल के बाद इश्व मसी के पुर्दोष लगाया गया यह परमेश्व का पुत्र का है कर दूंदी अर्दोष लगाया गया है वह इस्वरों का इस्वर जो कुछ इस पर फिलिप्यों की पड़ रहे का टाइम नहीं यह मैं जाना नहीं चाहता हूं कुछी मिल टेर्व सामने वह इस्वर का सुरूता में इस्वर की समालगा में सात्री की समय आपके दिल की दर्वाजा पर कटकटा रहा है बेटा बेटी भाई बहन में तुम्हारी पापों से तुम्हें बचाने के लिए सुर्ग राज्य में तुम्हें भाग लेने के लिए आदम के द्वारा जो कुछ तुम्हें चुरा गया है वो तुम्हें अनेगो कि जीवन में बदल दिया जाएगा महायाचक उसको नहीं पहुचाना पुर्णियों ने नहीं पहुचाना लोगों ने उसको पकड़ा आज के दोजार साल के पगले आजी के दिन के समान शुकरवार के दिन उसको कुरूस पर लटका दिया गया उसके उपर दोश लगा दिया उसके उपर अपमान किया उसको ठुका तो क्या नहीं किया उसने कुछ भी रोद लए किया खारन उसका परन एक प्राइस्चित का मरण बिलिदान दा हलिलुई यह जिसे बिली पश्यू को वेदी के साथ बांधता है तो को क्रूस के साथ क्या कर लिया खिलो में बांध लिय प्राइचित वोने के लिए वाट प्राइचित वोने के लिए प्राइचित विए अधम से लेकर पश्यों की बैलुदान करना पड़ता था यहान पोतानी पासे इस्यू ने आउतो जोई ने कहें चे जूओ देवनु हल्वान के जे जगत नुपाप भरन करे छे आप नताओ येश्यू क्या हल्वान है? हल्वान न मतलो सुचे? है? गेटो है इसा दोने बाला बिली पश्यू क्या येश्यू क्या गेठा बन कराया दुनिया में? मनिश्य बन कराया लेकिन युहना उसको कही से देखा है वापस विश्यू आते हुए देखते हुए युहना ने क्या कहा? जो देवनु हल्वान के जे जगत नुपाप हरन करे छे ओनी पाप? जगत न मतलब जितने लोग थे आने वाला सबका पाप हरा ले जाने वाला एक में मना आया उसका नाम है मेरा इस्यू आखाश के नीचे प्रत् पैंदी से पड़ी पैंदी से पड़ी ए बीजे दहाडे यहां तेना बेश इस्यू ने साथे फरी उबह रहे लोगा तो तेने इस्यू ने चालतो जो इने कहयो चे जो देवनु हल्वान इमार कई शब्द में कई वरक है? है पहला क्या बोला धरमेश्य का मेंना जगत की प साबजनी के लिए लेवी वस्ता की पुस्तक में जाना पड़ेगा तो समय के लिए इस्यू नहीं मुझे साथ में? जो चिक्ति अससेल के लिए राम गिले गा वो हल्वान को वो भीड को एक नियुक्त गिया वह विकति के हाथ में उसको क्या कर जाएगा जंगल में बेज दिया जाएगा वो इसको देखते व्यवन अगा देखो जगत की दुनिया की पापॉंगो वह ले जाने वाल हमेमना मर जाएका को जाद सीव इसको क्वा जाएगा वेशियक मसी शंपर के धर्ती पराया क्योस जगत की पापंगों को सब्सक्रार की पाप हें तो ब burdenya में जन्म लेने वाला है उनका यह यो पर क्रूस पर उठाकर रोपार करूस पर उठाकर लेके घया Agr нравится करुमेसर के में वह कहां गया प laptops थे के साद में पूरा इधिक कर दि गया स्वाधिक कर कर दो अब्रभीश हो गया है जो रखत लेकर पवित्रस्तान में गया है पाप देखी हमें लेने के लिए वापस आने वाला है हालेलुया मनुश्र की पापों में दूसरा परमेश्र की मेमना पवित्रस्तान में वेदी प्रफित करने वाला आज मेरा प्रभी एश्व सुर्गादी सुर्ग में मही मामा में पिता के देहीं ने अपना इस उन्मस्राइब चल्दा कर ढूंठ से में ऐस उसको मुप्त करो पीता के सामने क्या कर रहा है गोशिश है वुड्य की सबस tehा आपको समझेु आ रहा है वह आश्या रगता हुँ we are इस रिए मनिष्टे बन कर आया अप्स्रामे नादास एधिवत्त को सर्गमेश कर संपूर्ण मनिष्य थे संसार में आया कंपाकिंग्ञत सुम्मार स्हट टा इस से कारण मुह्रानवे मंहें बाहर निकल गया है हलेलुया पिजात उसने उसको कुरूस का मृत्यु देन दिया गया कुरूस पर जब था दो चोरों के अगल बगल में था एक नहीं बने विदिव परकेश्टर का पुत्र है कुरूस पर से उत्तर क्या हो हमें भी बचाओ तुमको भी बचाओ तेक दूसरा चोर में क्या बोला जब तुम राजा बनकर आएगा हमें याद करो इसा बोला क्या बोला मुझे एक आंध में आपको कहना चाहिए प्रभू मेरे लिए आत्रूस सहन लिया मेरे पाप से मुझे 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 करो तो येश्टर को क्या बोला उनके नाम चोर था हलेलुया दूसरे एक चोर था बर्बासि खूनी ख्थ्यारे बर्बाद करें वाला था लोगों ने इस सु को क्रूस पर चराने कर दिया यदि आप कुछ छोड़ दिया गया करणν अब समय्य बताने कि निए प्रदों के कामी करते या में लिएiox़ो थे लएगा मुझे भी श्मरन करना ये शुव बढ़ा आज तुमेरे साथ भारदेश में रहेंगे वह नरगेश में जाने वाला था प्रूस पर एशु को पहिचाण लिया है ये प्रिया भाई वहन आज आप क्रूस पर नहीं है आज वजन सुन रहा है जोनी के वह चुन रहा है यह बचन में इतना ताकत है अकर सर्व पापों से अपको शुद्र करने के लिए एश्यू का रखते में ताकत है हलेलुया एश्यू को कबर में रखा कुछ बहनें जाकर उसको शेरी पेचराने के लिए सुगंद वस्तुव मनाया निकड़ में उसनाम के कात्मी अरिमत्या का मंद्री जोसफ वह जिस जगए शुका कुरूस था उसके बगल में उसका खेत लोसका वाडी था वह रगने पत्तर में खोदा हुआ कबर था उसने खुद अपने लिए बनाया था उसकाबर में यह शुको अंदिम सम्सकार कर दिया हलेलूइया निकोदेमोश एक बार रात को एशु के पास आया था जीवन बर वापस एशु के पस नहीं आया लेकिन आख अक्री में कब आया यह शुका शरीर कुछ उस पर से उतारने के लिए निक्ड़ोमस्य अपने सेवा एश्यू के लिए लिए गया है अजन आत्र में सुनने वाला प्रिए भाई बहर्च शायदा को कल मौका दे मिलेगा आज शुक्ता देर के लिए कुछ करने का मौका दिया या यह इसमसी का देर कवर में है बहनें जाकर इतरों बना रहा रहा है शुगत्य वस्तों मना रहा है भाव भाग गया कोई की कवर में शिपाही लोग है मुद्धरांगित किया गया है जहां नहीं सकता है रोमी सरकार तरह खतरनाक है पगड़ के जेल में डाल दिया जाएगा लेकि स्त्रीयों फूर को खबर के पास पहुंच गया लेकि फ़र पर पास का इंग एक सवाल था हमारे लिए पत्तर हमारे लिए पत्तर को लुष्टात्मा लुष्टात्मा से संगवा ये इसु के लिए कुछ सो करने की रादा उन्हें पास था लिए खबर के पास आया को शोड़के सामने से पत्तर नट राएगा ज़़ने खबर के पास आया पत्तर हटाकर पत्तर के ऊपर सुर्गदूद बैठा है हलेलुईया आज रात प्रब्रबु का संदेश के समाप्ति के मैं आते हुए मैं आपको कहना चाहतू आपके सामने जो समझ से रूबी पत्तर है आप पोचेगे कौन अटाएगा कौन उसको मार्ग बनाएगा कौन उसको मेरे लिए मार्ग तयार कराएगा चिंदा मत करना, आपके सामने का पत्तर को हटाने के लिए शुर्गदूद आकर पत्तर के उपर सुर्गदूद विराजमार हो रहा है, हलेलुया, बहने के वाया पत्तर नहीं दिख रहा है, पत्तर के उपर वैटने वाला सुर्गदूद को दिखाई पड़ रहा है, तरहीं कि आट दिया है अगर देस्ट और ग्यारमा बच्छन अगर यदि मसी तुम में है मसी कहां होना चाहिए गुजरती में पढ़िए गुजरती में पढ़िए पढ़िए पिश्ट जो किस्त तमारा माच है क्रिस्ट आज का हंचो क्रिस्ट मारा माच है क्रिस्ट मारा माच है क्रिस्ट क्या हुआ जो यह तो पाप ने लिदे अगरू सगी तो तुमारे लूच है तुमारे शरीर पण्याई पढ़ाने लिदे तुमारे आत्मा जीवे छे तुमारे आत्मा जीवे छे जेने इस्ट ने मुहेला माती उठाड़ियों यह तुमारे जीता हो विश्वास मुझ में जीवे ते इस्ट मुझ में जीवे नो और जीवे तै कंद गंदी पिचर देखने का आदथ जीवेते हैं कहीं होंगे अंदर में विचार जीवित है, उसके अंदर कृष्ट रही है, हजरातर में प्रभु कदास, आपका आत्मी पिता के नाते, हाथ जोड का बिंदी करके कह रहा है, ये मीटिंग क्या शिश्वजन बोलने के पखले कहिए, कृष्ट मएरे दिल में आजाए, मेरे जीवन में आजाए, आज से मुर्त्यूक तर मेरे जीवन का स्वामी, मेरे कृष्ट मुझ में जीवित रहेगा, मेरे ले जी ना मसी मरना पढ़िए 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 जेने इश्वने मुएला माथी उठाड़ियो जेने इश्वने मुएला माथी उठाड़ियो जेनो आत्मा जो तमरा मा वस्तो हो जेनो आत्मा जो तमरा मा वस्तो हो क्रिष्ट मारा तो हमारा क्या देना है लेकिन वो क्रिष्ट सर्ग में नहीं है क्रिष्ट गोलकता में नहीं है वो क्रिष्ट मुझे में है वो क्रिष्ट कहां है मेरा शरीर उसका मंदीर है तो क्रिष्ट मारा मा हो तो जेने खिस्त इश्यूने मुएला माती उठाड़ियो, ते तमागा मा वसनाग पोताना आत्मा निमापते हैं, तमारी अंदर कौन सी आत्मा है, तमारी अंदर जगडानी आत्मा, इर्षयानी आत्मा, कौर क्रोध नी आत्मा, गंदगी नी आत्मा, दारू नी आत्मा, तमारमा वसनार पोताना आत्मानी मार्पते तमारा मर्द्य शरीरों ने पड़ सजीवन करें इसे इश्यू का मुर्थ्यू मेरा फाइदा में बदल गया है यह संदेश आज रात ली और एक बजन चलना समझाने के टाइम यह पेश्यू की पत्रों इसका पहला दिया है प्रेश्यू की पत्री पहला थे आए 19 से पड़िया अने तेनी महान शक्तिना सामर्थि प्रमाने इस मशी की महान शक्ति की सामर्थ प्रमाने आपने विश्वास करें आपके आत्मा में काम कर रहा है आप टेनी शक्तिनों महत्व सूचें ते तमें जानों तेने ते शामर्थिया खिस्तमा देखाडी ने तेने मुएला माती उठाडियों अने सर्वा गाज्य सत्तां अलेलुया रोमी सरकार महान लगाया आए आपके पत्तर रखा कर उसको शिफायों को लगा दिया एक सर्वा राच्य सत्तां अधिकाल पराक्रम धनी पनों अने केवड आकार मानों नहीं पनवाजू आदगाल मां पन अलेलुया आदगा दरे एक नाम जेहो एस रवा करता उचो करी ने को तानी जम लीगा में अ वर्हिस्तानों में घंचाडीयों अलेलुया ये शुआ ऑँ है शरु अमारी मामें शुर्ग स्तादों में बिठा दिया गया वडि जग्राने तेने तेना पगो तड़े राखिया, उसके पाउ तड़े कर दिया, और तेने शर्व पर मंडी नास जीर तरीके निर्मार करें, हलेलुया, उसका प्रचारा अर्विन बाद में एक दिन करूंगा, हलेलुया, एक लंबी संदेश उसके अंदर है, कलेशिया को उसका सर्व स्वबना हलेलुया, हलेलुया, फ्रेश्ट, रंगों बंद करें, ट्राफ्रा करें, मुझे वहला उसके पाउच विर जा रहा हो गया, महाव कर रहें, एक महत्वून संदेश आज रात्र प्रभु ने में होटों में दिया गया, गंधापुर की कलिशिया, मंडी विस्तार की सारे परण परatisfर् Tisch, रंद्गली, य स कतयों मरा, य समसी के बुकियों के दोरा मकाम हम एक क्या मिला है, मैं हम् आनुसी वहने के कर अा मदार्स्ट तुमें से चुड़ा oursं मिसर का पुत अधिकार हमें, सुरके्श्थाणों कि िविस्तार की अधिकार ओस्तार में, उसकी पावि सब कुछ़ है कने स्य के दिन में कर दिया है इस्य मुस्य कलिस्या का शिर दोन disparities को सारति कारे कर abdha तो सब कुछ हो जाएगा सभकुच हो जाएगा सब कुछ हो जाएगा अशन पवित्र वचर हमारे प्रगठ करने में आपने के दोरा एंतरा अत्मा के दोह किया एश्व की मरिष्व की शमरुंध वेiyi 75 को हम Hundreds और की अ स्जод लुगों में सुना का बारे हम करें को भी स्थिन का सिर्व है प्रभू को कर देह होने के नाती सारे चलिस युग को मैं दुनिया में दौय करते हैं प्रभू महीम आपको मिले इस मसी के नाम से मांगते हैं